आज हमारे लिए काफी जादा दुख बरा दिन है क्योंकि आप पता है कि जो मेरी बैटा फिश है वो हमारे वन फिट वाले टैंग में थी और आज उसकी डेथ हो चुकी है में रीजन मुझे यही लगता है और आप भी जैबरा फिश के साथ बैटा फिश को बिलकुल ना डाल और लाइट को जादा देर तक बंद करके ना रखे तो आपकी फिश बहुत जादा हेल्दी रहेगी और अच्छी रहेगी देख सकते हैं और चलिए जल्दी से निकालते हैं यह देखिए यह पूरी फिश वाइट हो चुकी इसका मतलब इसका इसकी डेथ कली हो चुकी थी यह देखिए कित्ते जादा खतरनाक तरीके इसके फिन को निप कर दिया है सारे फिश जोज ने यह देखिए यह हमारा केले का पेड़ है और केले के पेड़ की बगल में हम सारी फिश को दफनाते हैं देख सकते हैं और इसे मिटे